नीमच में तयेबी स्कूल के पास इस सैफिक क्लीनिक में एक विशेश और्थो कैम्प का आयजिन किया गया इस नेशल घड़ी रोग चिकस्ता परामर्ज शिवर में सर्वसमाज को करीब 150 सदीक मरीजों ने परामर्ज शुलाब लिया केम्प में विशेश की डॉक्टर आमिर जोहर जो की फैक्चर एवं जोड फ्रत्यार ओपन स्पैसलिस्ट हैं और वे अरबंदो मैडिकल कॉलेज में असिस्टेंट प्रोफेसर भी हैं उनके द्वारा मरीजों की जुआज की गई सैफि क्लीनिक के हातिम ने बताया कि इस विशाल शुवर में खाज तोर पर बीमडी के चेकप पूरी तरह निशुल्ग किया गया ये मशीन हड्डियों की मजबूती की जुआज करती है इस बीमडी जुआज का शुल्ग अन्य जगहों पर पच्चिस सो रुपे से अधिक ह डॉक्टर आमिर जोहर के अनुसार हड़ी की मजबूती के लिए शुवर में मरीजों को विशेश सला दी गई हटी रोग और जोडों से जुड़े तमाम तरह के मरीजों को जाचकर आवशकता अनुसार दवाई भी उपलब्द कराए गई है कमर दर्द और गुटना दर्द के मरीजों को एक्सोसाइज शाड उपलब्द कराए गए हैं उन्होंने बताए कि शिवर का मुख्य उदेश है कि आम आदमी व्यायाम और सकरीता से अपने आपको चुस्त दुरुस्त बनाए रखे ताकि दवाई पर निर्भरता कम हो उन्होंने खान पान और जिवन शेली पर विशेश तवज्जों देने के बाद भी कहीं बताती शले कि नीमच में सेफी क्लिनिक द्वारा समय समय पर विबन चुकस्ता शिवरों का आईवजन किया जाता है और इसमें विशेशक के चुकस्ता को की सेमाई उपलब्द कराए जाती है कि दिन में बेंडे टेस्ट क्या है और किस अदर अदर का इसमें बाहरे टेस्ट अल्मोस्ट थी फाइफ हंडड़ से चाराजार पासों का होता है पर केम में सरकेद्वारन इस सुरूप किया जा रहा है जैद्वा जाज के उसमें हढ़े। विशन्में के इसमें विशल फाज रहारे मुटैंख फिर सुन्हार कहिए। पर मजबूत में रहा है कंश्धायों कि थाए मजबूत कोर्ण है इसमें थवीमें तरह से हमने आजकल क्या सेटब रखा है इसमें हमने एक हड़ी की मजबूती की जाज BMD की होती है, वो रखी है, कुछ हमने चेक अप और कुण की और हड़ी की जाचे होती है, वो हमने 50% रेट पे रखी है, साथी कुछ दवाईयों अपलग कर रही है, इसके लावा हमने exercise के हमारे चार्ट होते हैं, तो हम चार्ट औ और मरीज को guidance प्रवाइड गरा है कि किस तरह से यह हमें करना चाहिए, मरीज की तकलीफ क्या है, मरीज को problem क्या है, और उसका उपचार क्या है, इस चीज़ पे हम मरीज को जागरुक कर रहे हैं, उस जागरुकता के तोर पे हम चाहते हैं कि मरीज अपनी सहयत को खुद करें, तकि दवाई गोली पर मिरबरता कम है, यह आज का हमारा उद्वेश है, सबसे इंपोड़न सला में यह दुगा कि कसकत करें, बर्जिश करें, एक्टिविटी बनाये रखें, और चलते फिरते रहें, जो यह चार चीज़ों को पराबर फॉलो करेगा, उसको खान पान में फल फूट ज्यादा लें, अंडा, दही, सुजाने की फली, हरी सबजिया यह ज्यादा लें, फल फूट और हरी सब्जियों से पोशन्ट से अपना हड़ी और शरीर दोनों मस्भूत है, आज आप शिविर में ज्याज कर रहे हैं, किस तरह के मरीज ज्यादा है आज के शेविर में मैंने देखा कमरदर्द, गुठेदर्द की प्रब्लम आज के काफी ज्यादा बढ़ गई है, तादा दर मरीज गुठने और कमरदर्द की परिशानी लेकर के आते हैं, और इसका मुख्य कारण है उनकी एक्सरसाइज ना होना, एक्टिविटी लो होना, या जिसे बोलते है, जीवन शेहलिए जिसे बोलते है कि सटेंटी लाइश्टाइल हो गई है, वो होना, आज करीब देड़ सो क्या स्वास रजिस्टेशन होए है, मैं महू से हूँ, मैं डॉक्टर आमिर जोहर, मैं और्थोपेडिक्स डॉक्टर हूँ, मैं जोड प्रत्या ह perspectives कर ले Carolina है, मत जो मैं सकते है एज़ जогी एजब क्याँ जब कें कि सरेम भी सो कि मतमीर है, मैं जो गपको है, मैं जोग एधिस्टेश ठोभीग एहन होँ, मैं शें ग्गिग जोगाइशन होह, जोगा प्ufficientफ़ देवा है, वोगगा सय आम्स्शेशन होँ, स्वास ब theoristrant